नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है महेंद्र सिंह और आज हम ट्यूटोरियल आपके लिए एक बार फिर से लेके आए हैं CUBASE का, जिसमें है कि हम आपको बताएंगे ट्रैक HANDLING के बारे में कि आप Tracks जो ऐड करते हैं उनको आप कैसे हैंडल करते हैं, उसमें क्या क्या ऐसा फीचर होते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम CUBASE का एक सेशन हम बना लेते हैं, वो मैंने बना लिया है और उसके बाद हम सबसे पहले एक Tracks में ऐड करेंगे। सबसे पहले ऐड करेंगे जो होगा वो ऐड ऑडियो ट्रैक। तो ऑडियो ट्रैक आप जैसे ही खोलेंगे तो खोलते ही एक आ, आपके पास एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा, जिसमें कि सबसे पहला ऑप्शन है ब्राउज़ का। तो इस ब्राउज़ के अंदर क्या होता है, इस ब्राउज़ के अंदर होता है कि आप जो भी आप ट्रैक बना रहे हो किसी भी चीज़ का, उसके अंदर इसके प्रीसेट्स पहले से ही प्री डिफाइंड होते हैं। ये देखिए ब्राउज़ हम करेंगे तो ब्राउज़ में क्लिक करते ही सबसे पहले आप यहाँ देख जाएंगे कैटेगरी में। कैटेगरी में देखिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, जिसमें से कि bass, brass, drum, keyboard, organ, piano, sound effect वगैरह बहुत सारे ऑप्शन हैं। डिपेंड करता है कि आप क्या, आपने ट्रैक किस लिए बनाया है। मान लीजिए कि आपने अपने वोकल रिकॉर्ड करने के लिए ट्रैक बनाया है, तो आप वोकल पे क्लिक करेंगे और वोकल पे क्लिक, क्लिक करने के बाद देखिए आपके पास अगले सब कैटेगराइज के ऑप्शन आ गए हैं। उसमें आपसे पूछ रहा है कि आप स्पोकन वर्ड्स आप करना चाहते हो या फिर लीड वोकल है, इफेक्ट है, कॉयर है। तो आप स्पोकन वर्ड्स में मैं कर देता हूँ classical style, single style. Channel कैसे करेंगे हम, चैनल हम स्टीरियो में रिकॉर्ड करेंगे। उसके बाद हमारे पास देखिए ये ऑप्शन आ गए हैं स्पोकन फीमेल वार्म वॉइस। तो हम स्पोकन फीमेल वार्म वॉइस का इसमें ले लेते हैं। अगर आप इसको ऐड ट्रैक करेंगे तो ऐड ट्रैक करने के बाद देखेंगे आपकी आपका ट्रैक तैयार हो गया है। और तैयार ट्रैक के बाद आप लेफ़्ट साइड में इंस्पेक्टर में देखेंगे तो इसमें कुछ आपके प्लगइन्स भी इंस्टॉल हो गए हैं और इक्वलाइजेशन पहले से ही प्री डिफाइंड हो गई है। तो ये देखिए हम इसको क्लिक करते हैं और देखते हैं यहाँ पे ये हमारा प्रीसेट जो इसमें लगा हुआ है स्पोकन वर्ड के नाम से। अगर आप इसको चेंज भी करना चाहते हैं तो बाद में ये यहाँ से चेंज भी हो जाएगा। वोकल में अगर आप क्लिक करेंगे तो देखेंगे कि यहाँ पे बहुत सारे आपके पास और भी वो हैं। अगर आप मान लीजिए मेल वॉइस रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से मेल वॉइस को क्लिक कर सकते हैं, तो मेल वॉइस का उसमें प्रीसेट खुल जाएगा। अब ये देखिए यहाँ से आपको पता चलेगा कि आपके इसमें कौन-कौन से इंसर्ट्स, देखिए अभी इंसर्ट एक्टिवेट है और इक्वलाइज़र जो है वो एक्टिवेट है। तो हमारे मेल वॉइस के अकॉर्डिंग इसमें इंसर्ट्स में आ, इसमें देखिए वी एस टी डायनेमिक्स का कंप्रेसर इसमें इन्होंने लगा दिया है। उसकी सेटिंग भी रॉक लीड वोकल्स के नाम से सेटिंग ऑलरेडी लग चुकी है। उसके बाद आप देखेंगे इक्वलाइज़र भी आप इसमें पहले से ही सेट हो गया है। तो ये अच्छी चीज़ है। अगर आपके पास प्री डिफाइंड कुछ भी है नहीं करने को, आपके पास टाइम कम है और आप प्रीसेट सेलेक्ट कर लीजिए और वहाँ से सेलेक्ट करने के बाद ये ऑटोमेटिकली आपके लिए इंस्टॉल कर देगा।
तो ये तो दोस्तों बात हुई आपका डायलॉग बॉक्स के बारे में, सबसे पहले जो ब्राउज कंटेंट था उसके बारे में। उसके बाद आगे चलेंगे, आगे चल के ये काउंट्स पूछेगा कि आपको कितने काउंट्स के Tracks खोलने हैं। मान लीजिए हमें दो ट्रैक खोलने हैं तो हम दो में क्लिक करेंगे। उसके बाद कॉन्फ़िगरेशन में पूछेगा कि आपको Tracks की कॉन्फ़िगरेशन क्या रखनी है, मोनो रखनी है कि स्टीरियो रखनी है। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से मोनो, आप अगर आप वोकल रिकॉर्ड करें तो मोनो कर लीजिए। स्पीकर, स्पीकर आपके जो बाय डिफ़ॉल्ट जो आउटपुट आपका कार्ड का आउटपुट है, साउंड कार्ड का आउटपुट है, उसको यहाँ पे आ जाएगा। और आप यहाँ पे क्या नाम रखना चाहते हैं, तो मान लीजिए अगर मैं अपने नाम से इसको रखना चाहता हूँ तो मेरे नाम से ये रिकॉर्ड होगा। उसके बाद ऐड ट्रैक करेंगे तो यहाँ पे ऐड ट्रैक खुल जाएंगे महेंद्र के नाम से दो। ये देखिए महेंद्र वन एंड महेंद्र टू, जो सेकंड है वो महेंद्र टू। तो दोस्तों ये हमारा सबसे पहले ऐड ऑडियो ट्रैक का ऑप्शन जो था ये इसके बारे में आपने जाना। दोस्तों आगे चलते हैं। मान लीजिए आपको आप कोई ट्रैक जो है वो हटाना है, तो हटाएंगे कैसे? सिंपली आप जिस ट्रैक को हटाना है उसको क्लिक कीजिए, उसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए और राइट क्लिक करने के बाद देखिए रिमूव सेलेक्टेड ट्रैक लिखा हुआ आ रहा है। आप इसको क्लिक करेंगे तो वो ट्रैक हट जाएगा। और दूसरी चीज़ एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, मान लीजिए आपके पास बहुत सारे ट्रैक हैं जिसमें से कि कई सारे ट्रैक खाली हैं और कई सारे ट्रैक में आपके ऑडियो रीजन्स हैं, तो आप चाहते हो कि जो जो खाली ट्रैक हैं वो अपने आप हट जाए, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, प्रोजेक्ट में जा सकते हो। प्रोजेक्ट में जाने के बाद रिमूव एम्प्टी ट्रैक के नाम से ऑप्शन आएगा, तो आप जैसे ही क्लिक करेंगे, देखिए अभी मेरे पास आ, किसी भी ऑडियो ट्रैक में कोई भी ऑडियो रीज़न नहीं था, तो इसलिए इसने सारे हटा दिए हैं। तो ये भी एक बहुत काम का फीचर है। दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के हम मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ। मान लीजिए आपके पास तीन ट्रैक हैं और देखिए तीनों ट्रैक जो है इस लाइन में आपके पास हैं और आप चाहते हैं कि Tracks आप ऊपर नीचे करें, तो सिंपली आप जिस ट्रैक को ऊपर करना है तो आप उसको सेलेक्ट कीजिए और उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए। ये देखिए अभी मैंने टू को ऊपर कर दिया, अगर मैं थ्री को ऊपर करना चाहूँ तो मैं थ्री को पकड़ के ऐसे ऊपर कर दूंगा, तो ये Tracks आपके अनुसार ऊपर और नीचे सेट हो सकते हैं।
दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बने घंटे के आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियोस मिलती रहें।
दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के मैं आपको बताता हूं कि Tracks के नाम कैसे चेंज होते हैं। तो मान लीजिए आप ऐड कर लीजिए कुछ Tracks, तीन ट्रैक में इसमें ऐड कर लेता हूँ। इसका नाम अगर चेंज करना तो सिंपली आप डबल क्लिक करेंगे, उसके ऊपर जो भी लिखेंगे उसका नाम वो सिलेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों एक तरीका बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीका है, वो है आप मान लीजिए आपके पास इसमें कुछ ऑडियो के इवेंट्स हैं, जैसे कि मैं इसमें कुछ इंपोर्ट कर लेता हूँ।
ये जैसे मैंने इसमें ट्रैक इंपोर्ट कर लिया है और मैं इसको एडिट कर देता हूँ बीच बीच में से अलग अलग तरीके से। आप देखिए इस, इसका एक ट्रैक, एक मेरे पास ऑडियो रीजन ये है, एक ये है और एक ये है। तो अगर मैं चाहता हूँ कि मैंने जो नाम अपने ट्रैक का रखा है वही नाम मेरे सारे ट्रैक में जो ऑडियो रीजन है उनमें भी आ जाए, तो वो कैसे होगा वो देखिए। मान लीजिए आपका नाम, मैं अपना नाम डाल लेता हूँ महेंद्र, और अगर मैं चाहता हूँ कि इस ये जो ऑडियो रीजन है इसमें कलिम्बा लिखा हुआ है, इसमें कलिम्बा के साथ साथ मेरा नाम भी ऐड हो जाए, तो वो कैसे होगा? आपको सिंपली अपना ट्रैक में नाम लिखना है, उसके बाद ऑल्ट बटन दबाना है और एंटर दबाना है। तो एंटर दबाते ही देखेंगे आप, आपका नाम और वो साथ साथ आ गए हैं। दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के बात करते हैं Coloring Tracks के बारे में। अब मान लीजिए आपने कुछ रिकॉर्ड किया, रिकॉर्ड करके आप चाहते हैं कि आपका ये वाला टेक, जो बीच वाला टेक है, ये आपको टेक अच्छा लग रहा है, तो आप इसको मार्क कैसे करेंगे? आपको कैसे पता चलेगा कि बहुत सारे पचासों टेक में से आपका ये वाला टेक ओके है? तो आप क्या करेंगे, सिंपली इसको आप कलर कर सकते हैं किसी अलग, किसी अलग कलर में। वो आप कैसे करेंगे, आप सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखेंगे आप कलर मेन्यू लिखा हुआ आ रहा है। कलर मेन्यू में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये एक नया कॉलम यहाँ पे खुल गया है। आप जिसको भी कलर करना है तो आप सिंपली उसको सेलेक्ट कीजिए, सेलेक्ट करने के बाद उसको कलर दे दीजिए। ये देखिए ये हो गया येलो कलर। अगर मैं इसको चेंज करना चाहूँ तो इसको पकड़ के क्लिक करता हूँ, ये देखिए ये हो गया ग्रीन कलर। तो दोस्तों ये भी बहुत अच्छा फीचर है आपके आ, किसी भी टेक को अगर आपको रिमेंबर करना है उसके लिए। दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के देखते हैं। मान लीजिए आपको इस पूरे ट्रैक को ही कलर करना है, इसमें जितने भी ऑडियो रीजन्स हैं उन सब, आप चाहते हैं कि उन सब का कलर एक अलग ही हो जाए। ये देखिए मान लीजिए मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ये देखिए मैंने कॉपी कर लिया, वैसे ही मैं इसको कॉपी करके नीचे भी रख लेता हूँ। कॉपी करने के लिए सिंपली आप ऑल्ट बटन दबाएंगे और ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, ये कॉपी हो जाएगा। तो देखिए ये मैंने कॉपी कर लिया है। अब मैं चाहता हूँ कि मेरे ये सारे के सारे सेम एक ही कलर के हो जाएं। तो देखिए उसको कैसे होंगे, पहले तो इनको हम डिफ़ॉल्ट कलर कर लेते हैं। ये मैंने इनको डिफ़ॉल्ट कलर कर दिया। अब मैं चाहता हूँ कि इसका कलर रेड हो जाए, तो रेड कैसे होगा? तो रेड ये ऐसे होगा कि आप ट्रैक को सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद इंस्पेक्टर विंडो में देखेंगे इसके नाम के आगे एक छोटा सा एरो बना हुआ है। एरो पे आप क्लिक करेंगे और इसको क्लिक कर देंगे तो देखेंगे कि आपका ये पूरा ट्रैक ही रेड कलर का हो गया है। सिमिलरली हम नीचे के ट्रैक को अगर करना चाहें तो नीचे के ट्रैक को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद हम क्लिक करेंगे तो ये उस कलर का हो गया है, येलो कलर का। इसके बाद हम थर्ड को अगर करना चाहें तो ये देखिए हम येलो इसको कर देते हैं तो देखिए ये देखिए येलो कलर का हो गया है। तो इस तरह से आप Tracks को अपने कलर में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं।
सिमिलरली दोस्तों इसका दूसरा तरीका एक ये है कि आप अपने ये आपका जो ट्रैक है इसके यहाँ पे जो एरो आपको दिख रहा है इसके यहाँ पे आप अगर कंट्रोल प्लस लेफ़्ट क्लिक करेंगे तो ये यहाँ से भी आप कलर इसका चूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मैं इसका कलर चूज़ करना चाहूँ तो ये देखिए ये हो गया आपका बैगनी कलर। सिंपली अगर मैं इसको करना चाहूँ, कलर चेंज करना चाहूँ तो यहाँ से आप कंट्रोल प्लस क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये इसका कलर हो गया चेंज। तो इसी तरीके से आप इस कमांड को भी आजमा सकते हैं। देखिए दोस्तों आप जब भी कोई नया ट्रैक बनाते हैं तो उसमें बाय डिफ़ॉल्ट जो कलर होता है आपका नॉर्मल ग्रे कलर होता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप कोई नया ट्रैक बनाएं और उसमें ऑटोमेटिकली वो कलर अपने आप ले ले तो वो कैसे होगा? उसके लिए आप क्या करें, सिंपली आपको फाइल में जाना है, प्रेफरेंसेस में जाना है। प्रेफरेंसेस में जाने के बाद आप इवेंट डिस्प्ले में देखेंगे Tracks. Tracks में आप सबसे नीचे देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है ऑटो ट्रैक कलर मोड। आप इसको सिंपली कर देंगे यूज़ रैंडम ट्रैक कलर। इसको आप अप्लाई करेंगे, ओके करेंगे तो आप देखेंगे आप जब भी कोई नया ट्रैक खोलेंगे तो उसका कलर हमेशा अलग मिलेगा। ये देखिए इसका कलर हो गया ग्रीन। आप अगला खोलेंगे इसका कलर हो गया स्काई ब्लू। इसके चेक करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप इसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। क्लिक हम ऑफ कर देंगे। ये देखिए ये आपका स्काई ब्लू में रिकॉर्ड हो रहा है। सिमिलरली अगर आप इसमें रिकॉर्ड करेंगे तो ये आपका ग्रीन कलर में रिकॉर्ड होगा। तो ये था दोस्तों आपका ऑटो कलर जो आप प्रेफरेंसेस से सेलेक्ट कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के देखते हैं कि आपको अपने Tracks में अगर कोई पिक्चर अगर लगानी हो तो वो कैसे लगा सकते हैं आप। मान लीजिए आपके पास इस ट्रैक में आपके ये ड्रम्स हैं, मान लीजिए ये आपके ड्रम्स हैं, तो आप इसमें चाहते हैं कि आप इसको ईजिली रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। इसमें एक अगर आपके यहाँ पे ट्रैक में आपके यहाँ पे पिक्चर अगर आ जाए तो कितनी अच्छी बात होगी। तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको ट्रैक में ये देखिए आप अपना एरो लेके जाएंगे, एरो लेके ये देखिए यहाँ पर एक अपने आप हाईलाइट हो गया कलर। इसको आप सिंपली आपने कुछ नहीं करना है, इसको आपको सिंपली डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते ही देखिए आपके पास बहुत सारे ये पिक्चर्स बनी हुई हैं, ऑलरेडी डिफाइंड है। इसमें अलग अलग तरह की चीज़ें आपको मिल जाएंगी। एफएक्स लिखा हुआ है, बर्ड बनी हुई है, ड्रम लूप है, सिंथेसाइजर है, आपके अलग अलग इंस्ट्रूमेंट बने हुए हैं। तो मान लीजिए इसमें ड्रम्स हैं तो मैं इसमें ड्रम्स में क्लिक कर लेता हूँ और ये देखिए ये ये ड्रम्स में आ गया है। तो सिंपली आप इसी तरीके से इसको ऐड कर सकते हो हर एक ट्रैक में। इससे आपको क्या होगा, आपको अपने आप ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि आपके ट्रैक में क्या है।
दोस्तों इसी में हम आगे बात कर लेते हैं। इसमें अगर आप आगे इसके ऑप्शंस देखेंगे तो इस पर अगर आप डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करने के बाद एक तो फैक्ट्री, फैक्ट्री में आपको वो दिखाएगा जो इसमें ऑलरेडी प्रीसेट्स पिक्चर्स इसमें मौजूद हैं। ओके, उसके बाद अगला आता है यूज़र। यूज़र में दोस्तों आपने जो भी इसमें इंपोर्ट की हैं पिक्चर्स, आपकी इंपोर्टेड कस्टम पिक्चर्स भी इसमें आ सकती हैं। मान लीजिए हम कुछ इंपोर्ट कर लेते हैं round two dot P N G. अच्छा, इसमें एक, एक चीज़ इसमें यह है कि आप जो भी अगर इसमें इंपोर्ट करेंगे तो इंपोर्ट करने का जो पिक्चर का फॉर्मेट होगा वो होगा आपका बी एम पी, जे पैक और पी एन जी। इन तीनों के अलावा और कोई फॉर्मेट ये नहीं लेगा। तो मान लीजिए मैं round two dot P N G अगर ले लेता हूँ, इसको मैं आप सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए ये मेरा कस्टम पिक्चर वहाँ पर आ गया है, ठीक है। उसके बाद ये अगला है, ये अगला, ये इस यूज़र लाइब्रेरी से इसको रिमूव कर देगा। मान लीजिए मैं इसको रिमूव करना चाहता हूँ तो मैं इसे क्लिक करके डिलीट दबाऊंगा और ये पूछेगा कि आप डिलीट करना चाहते हैं कि yes I will delete it, I want to delete it. Okay, ये हो गया डिलीट। उसके बाद है रीसेट करंट पिक्चर। इसका मतलब है कि आपने अगर ये पिक्चर यहाँ पर लगाई है और आप इस ट्रैक से इसको हटाना चाहते हैं तो इस पर आप इस पर क्लिक करेंगे, ये देखिए ये ट्रैक से हट गई है। उसके बाद हम आगे चलते हैं तो आगे दिखाएगा शो प्रीव्यू। शो प्रीव्यू में देखो दोस्तों इसमें फर्दर और ऑप्शंस इसमें दिखाएगा। मान लीजिए आपने ये इसके लिए सेलेक्ट कर लिया है, ये सेलेक्ट कर लिया है तो आप चाहते हैं कि आपका जो ट्रैक कलर है वो है बैगनी कलर का कुछ कुछ, और उसको इंटेंसिटी आप इसमें मिक्स करना चाहते हैं तो इंटेंसिटी, इंटेंसिटी आप इसको बढ़ा दीजिए। तो आप यहाँ पर देखेंगे तो ये भी कुछ कुछ बैगनी कलर का ही हो जाएगा। ये देखिए मैं इसको हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ, तो हंड्रेड परसेंट करके देखेंगे आप, ये देखिए ये इसका बैगनी कलर चेंज हो गया है। ये देखिए यहाँ पर ये ब्लैक में इसलिए नहीं दिख रहा क्योंकि ब्लैक के ऊपर आता नहीं है। ये देखिए बैगनी कलर यहाँ चेंज हो गया है। अब मैं इसको कम करूँगा तो देखिएगा ये इसका कम हो जाएगा। ये देखिए ये बैक टू नॉर्मल हो गया अपना। इसको बढ़ा देंगे इंटेंसिटी तो ये सेम ट्रैक कलर का ही कलर हो जाएगा। उसके बाद है अगला जूम। जूम में दोस्तों ये इसका जूम इन हो जाएगा, जो भी आपकी पिक्चर है। ये देखिए ये जूम इन हो रही है, देखिए जूम इन हो गई ना, जूम आउट। <coughs> अगला है दोस्तों रोटेट। रोटेट में देखिए आप इसको रोटेट कर सकते हैं 90 डिग्री, 180 डिग्री, 270 डिग्री इसी तरीके से, और वापस करना हो तो वापस 0 डिग्री। ये मैं माउस के स्क्रॉल से कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये बात हुई आपका ट्रैक पिक्चर ब्राउज़र के बारे में।
दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बने घंटे के आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियोस मिलती रहें।
तो चलिए दोस्तों आगे बात कर लेते हैं ट्रैक जूम सेटिंग की, ट्रैक की हाइट के बारे में। ट्रैक की हाइट आप कैसे बढ़ा सकते हैं? सबसे पहला तरीका है आप ट्रैक को सिलेक्ट कीजिए और माउस से ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। नीचे को ड्रॉप करेंगे ट्रैक की हाइट बढ़ जाएगी, ऊपर को करेंगे ट्रैक की हाइट कम हो जाएगी। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि सबकी हाइट एक साथ एक ही उसमें कम हो और ज़्यादा हो, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, सिंपली अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्रेस करेंगे और कंट्रोल प्रेस करने के बाद माउस के लेफ़्ट क्लिक से अप एंड डाउन करेंगे। ये देखिए, अप करेंगे तो छोटा और डाउन करेंगे तो सारे Tracks बड़े हो जाएंगे सिंपली। उसी तरीके से दोस्तों अगर जूम की आपको फर्दर और भी ऑप्शंस पता करने हैं तो उसके लिए आप एडिट में जाइए। एडिट में सबसे नीचे देखेंगे तो आप जूम उसमें मिलेगा, इसकी कमांड आपको मिल जाएगी। जूम इन जूम आउट के लिए हमारा जी और एच हम यूज़ करते हैं। ये देखिए जी में प्रेस कर रहा हूँ तो जूम आउट हो रहा है और एच में प्रेस कर रहा हूँ तो जूम इन हो रहा है। उसके बाद दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपका जो पूरा प्रोजेक्ट है आप जिसमें काम कर रहे हो वो एक साथ पूरी स्क्रीन में आ जाए, तो उसके लिए आप सिंपली इसका शॉर्ट फॉर्म है शिफ्ट एफ एफ। शिफ्ट के साथ आप एफ प्रेस करेंगे तो ये देखिए ये पूरा का पूरा आपके पास आ गया है। मान लीजिए ये जूम आउट हो चुका है पूरा और आप चाहते हो कि जितने भी आपके प्रोजेक्ट में ऑडियो रीजन है वो सब आपको एक ही विंडो में दिख जाएं, तो आप सिंपली शिफ्ट के साथ एफ दबाइए, ये आपको पूरे में दिखा देगा। उसी तरीके से दोस्तों आपको अगर अपने कीबोर्ड से इन सबको अगर हॉरिजॉन्टली आपको अगर कम और ज़्यादा करना है तो आप सिंपली उसके लिए देखिए नॉर्मल तो आपकी जी और एच है जूम इन जूम आउट की, आपको अगर इन सबको एक साथ बिना माउस की मदद से करना है तो आप सिंपली शिफ्ट के साथ जी दबाएंगे तो ये छोटे हो जाएंगे, एच दबाएंगे तो ये बड़े हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं, आगे आगे चल के देखिए आपके अगर कोई सेलेक्टेड ट्रैक को अगर आप बड़ा करके देखना चाहते हैं या फिर छोटा करना चाहते हैं तो आप सिंपली कंट्रोल ऑल्ट दबाएंगे और डाउन एरो दबाएंगे तो ये देखेंगे आपका सेलेक्टेड ट्रैक बड़ा हो गया है। सिमिलरली अगर इसको आपको छोटा करना है तो सेम कमांड है कंट्रोल ऑल्ट और डाउन एरो, ये देखिए छोटे हो गए सबके सब। उसी प्रकार से दोस्तों ट्रैक की हाइट्स आप यहाँ से भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए ये जो आपको प्लस और माइनस का दिख रहा है ये ट्रैक का जूम इन जूम आउट है। इसको नीचे करेंगे तो ट्रैक बड़े हो जाएंगे, ऊपर करेंगे ट्रैक छोटे हो जाएंगे। उसी तरीके से ये स्क्रॉल का है, आप इसको नीचे की तरफ करेंगे तो जूम इन होगा और दूसरी तरफ करेंगे तो जूम आउट हो जाएगा। और ये आपका जो स्क्रॉल है ये आपका वेव, जो वेव फॉर्म है उसको कम ज़्यादा करने के लिए है। ये देखिए अगर मैं इसको ऊपर कर दूंगा तो वेव फॉर्म ज़्यादा हो जाएगी, नीचे करूंगा तो वेव फॉर्म कम हो जाएगी। आप यहाँ पे उसको एडजस्ट कर सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं। आगे चल के मैं आपको जूम की और भी अलग और भी ज़्यादा ऑप्शंस के बारे में बताने वाला हूँ। ये देखिए आप, ये ये जो आपका ट्रांसपोर्ट पैनल है इसको थोड़ा सा साइड कर लेते हैं। साइड करने के बाद ये नीचे आप देखेंगे यहाँ पे एक छोटा सा एरो सा बना हुआ है। इस एरो पे अगर आप राइट क्लिक करेंगे, लेफ्ट क्लिक, तो लेफ्ट क्लिक करने के बाद ये अलग अलग ऑप्शंस इसमें आ रहे हैं, जिसमें कि zoom track one row, two row, three row, four row, N row. तो रो का क्या मतलब है? रो का मतलब है कि इन्होंने एक्चुअली CUBASE स्टर्नबर्ग ने हर एक ट्रैक की रोज़ में ये उसको डिवाइड करते हैं कि ट्रैक की हाइट कितनी रोज़ के मुताबिक लंबी होगी। तो देखिए सिंपली आपको क्या करना है, लेफ्ट क्लिक करना है, जूम ट्रैक वन रो करेंगे तो ये सबसे छोटी हो जाएगी। ये देखिए सबसे छोटी हो गई है, सबके सब Tracks से अफेक्टेड होंगे। दूसरा है इसमें zoom track two rows. Zoom track two rows को आप क्लिक करेंगे तो ये टू रोज के अनुसार सारे Tracks की हाइट सिंपली उतनी कर देगा। सिंपली थर्ड में थोड़ी और ज़्यादा बड़ी कर देगा, फोर्थ में ये थोड़ी और बड़ी कर देगा। ये देखिए फोर्थ में थोड़ी और बड़ी हो गई है। दोस्तों अगला आगे चलते हैं, आगे चल के देखेंगे zoom track N row. Zoom track N row भी सेम वन टू थ्री फोर यही है। सिंपली आपको इसमें ये वैल्यूज़ डालने के लिए बोलता है कि आपको रो की हाइट कितनी रखनी है। मान लीजिए आप एक रख लेते हैं तो ये सबसे छोटी हो जाएगी। उसी तरीके से अगर आप दो रख लेते हैं तो उससे थोड़ी सी और बड़ी हो जाएगी। सिंपली वैसे ही थर्ड एंड फोर है, अगर आप फोर करेंगे तो ये और बड़ी हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं और आगे देखिए अगला ऑप्शन है हमारे पास zoom tracks full. Zoom tracks full का मतलब है कि आपके एक्टिव जितने भी Tracks हैं वो सारे आपको प्रोजेक्ट की विंडो में फिट करके आपको दिखा देगा। मैं एक बार ट्रांसपोर्ट पैनल को F2 की मदद से हटा देता हूँ जिससे कि आप थोड़ा बेहतर देख सकेंगे। मैं देखिए लेफ्ट क्लिक करेंगे, जूम ट्रैक फुल करेंगे तो इस पूरी विंडो में ये सब फिट हो जाएंगे। ये देखिए पूरी विंडो में पूरी तरीके से फिट हो गए। उसी तरीके से दोस्तों आगे जाएंगे, आगे लिखा हुआ है zoom four track. Zoom four track का मतलब है कि आपके प्रोजेक्ट में सिर्फ चार Tracks को ही ये प्रोजेक्ट के एक्टिव विंडो में दिखाएगा। क्लिक करेंगे, देखिए ये देखिए चार Tracks हमें दिखा रहा है, वन टू थ्री फोर, चौथा ट्रैक मेरा ऊपर, पांचवा ट्रैक मेरा ऊपर है। उसी प्रकार से दोस्तों हम आगे चलते हैं और आगे चल के देखेंगे तो लिखा हुआ है zoom eight track. Zoom eight track पे क्लिक करेंगे तो ये आपके एक्टिव Tracks को फिट कर देगा आपके प्रोजेक्ट में। उसके बाद हम आगे चलेंगे तो लिखा है zoom N track. Zoom N track का मतलब है कि आप जितने भी Tracks को स्पेसिफाई करेंगे उतने ही Tracks को प्रोजेक्ट विंडो में फिट करेगा। मान लीजिए मैंने टू लिखा हुआ है, देखिए इसने टू Tracks को इसने प्रोजेक्ट में फिट कर दिया है। अगर हम मान लीजिए फोर ट्रैक लिख देंगे तो ये फोर Tracks को प्रोजेक्ट में फिट कर देगा। उसी तरीके से हमारे अगर पांच ट्रैक हैं तो हम पांच लिखेंगे तो ये पांच को प्रोजेक्ट विंडो में फिट कर देगा। और दोस्तों उसके बाद हमारा आखिरी ऑप्शन है जूम Tracks मिनिमल। जैसा कि ये इसका नाम खुद ही बता रहा है जूम Tracks मिनिमल का कि सारे Tracks सबसे छोटी हाइट में हो जाएंगे। ये देखिए ये सबसे छोटी हाइट में फिट हो गए हैं।
इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के हमारा लास्ट ऑप्शन है snap track heights. Snap track heights का मतलब है, देखिए मैं इसका एक मिनिमम आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ। पहले तो हम अपने Tracks को नॉर्मल कर लेते हैं। ये हमारे Tracks नॉर्मल हो गए प्रोजेक्ट विंडो के अनुसार। उसके बाद आप देखेंगे कि अगर मैं इसको जूम इन थोड़ा सा अगर ड्रैग एंड ड्रॉप करके छोटा बड़ा करूं तो आप देखेंगे कि एक ये अपने आप रुक रहे हैं, रुक रहे हैं, रुक रहे हैं, रुक रहे हैं, तो ये स्नैप हो रहे हैं। दूसरे इसकी हाइट के मुताबिक ये एडजस्ट हो जाएंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये इसकी हाइट के मुताबिक एडजस्ट हो गया ऑटोमेटिक। अगर ये ऑप्शन यहाँ से ऑफ होगा तो ये उसकी हाइट के मुताबिक एडजस्ट नहीं होंगे, अब ये इंडिपेंडेंटली चलेंगे। तो इसको हम ऑन रखते हैं ताकि हमारे पिछले ट्रैक के मुताबिक ये अपनी हाइट को एडजस्ट कर ले ऑटोमेटिकली। ये देखिए, ये हो गया एडजस्ट। दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के बात करते हैं Tracks को हम किस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने का सिंपल तरीका है कि आप अपने माउस से लेफ्ट क्लिक कीजिए और ये सेलेक्ट होते रहेंगे। दूसरा तरीका ये है कि आपको अगर दो Tracks एक साथ सेलेक्ट करने हैं तो आप कंट्रोल दबा के दोनों को एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं। तीसरा तरीका ये है कि आप एक ट्रैक के बाद सबसे लास्ट सारे Tracks अगर एक साथ सेलेक्ट करना चाहते हैं तो शिफ्ट की मदद से नीचे के ट्रैक को क्लिक करेंगे, सारे ट्रैक एक साथ सेलेक्ट हो जाएंगे।
दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बने घंटे के आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियोस मिलती रहें।
उसी तरीके से अगला स्टेप है कि आप अगर चाहते हैं कि कीबोर्ड की मदद से सेलेक्ट हो जाए बिना माउस की मदद से, तो आप शिफ्ट दबाएंगे और डाउन एरो दबाएंगे तो ये नीचे के Tracks भी अपने आप सेलेक्ट हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के बात करते हैं Tracks को आप किस तरीके से डुप्लीकेट कर सकते हैं। मान लीजिए आपको इस ट्रैक को डुप्लीकेट करना है with all the audio events in it, तो सिंपली आप उसको क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करके आप प्रोजेक्ट में जाएंगे। प्रोजेक्ट में जाने के बाद डुप्लीकेट Tracks कर देंगे। डुप्लीकेट Tracks करते ही देखिए इसका नाम है 111 और जो डुप्लीकेट ट्रैक बना है उसका नाम है कॉपी ऑफ 111, जिसमें आप देखेंगे कि इसका simple same to same as it is ने कॉपी कर दिया है। तो इस तरीके से आप इसको कॉपी कर सकते हैं पूरे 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 ट्रैक को। दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के बात करते हैं कि Tracks को आप किस तरीके से डिसेबल कर सकते हैं। ट्रैक को डिसेबल करने के लिए सिंपली बहुत सिंपल कमांड है, आप उसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद ये यहाँ पर देखेंगे आप डिसेबल ट्रैक लिखा हुआ है। आप इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के साथ ही देखिए ये ग्रे आउट हो गया है। ग्रे आउट का मतलब है कि ये आप टोटली डिसेबल हो गया है। आप कुछ भी प्ले बैक करेंगे तो इस ट्रैक के कंटेंट्स प्ले नहीं होंगे।
और वैसे ही आप इसको इनेबल करना चाहते हैं तो इनेबल सिंपली आप राइट क्लिक करेंगे और इसको इनेबल ट्रैक करेंगे तो ये देखिए ये ग्रे इन हो गया, हाईलाइट हो गया, इसका मतलब कि ये इनेबल हो गया है। आप देखेंगे अपना अगर मिक्स कंसोल खोलेंगे, मिक्सर खोलेंगे, मिक्सर आप F3 की मदद से खोल सकते हैं। F3 आप दबाएंगे तो आप यहाँ देखेंगे, ये देखिए ये लिखा हुआ है कॉपी ऑफ 111। अगर आप इसको डिसेबल कर देते हैं तो ये आपको मिक्स, मिक्सर में, मिक्स कंसोल में नहीं दिखाएगा। ये देखिए 111 के बाद 222। अगर आप इसको इनेबल कर देते हैं तो ये आपको फिर मिक्स कंसोल में दिखाएगा कॉपी ऑफ 111। दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के देखते हैं कि आप अगर इन Tracks को किसी एक फोल्डर में डालना चाहते हैं तो कैसे डाल सकते हैं। उसका फ़ायदा ये होता है फोल्डर में डालने का कि आप इन सबको एक साथ एडिट कर सकते हो। तो आप सिंपली उसके लिए क्या करेंगे, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और आप क्लिक करके यहाँ पे फोल्डर ट्रैक को, ये रहा add folder track, folder track आपने खोल लिया है। ये देखिए ये है आपका फोल्डर ट्रैक, ये खुल गया है आपका फोल्डर ट्रैक। इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके ऊपर कर देता हूँ और Tracks की हाइट को हम थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, बस। अब मैं अपने ऑडियो Tracks को इसके अंदर कैसे डाल सकता हूँ, सिंपली आप इसको सेलेक्ट कीजिए शिफ्ट की मदद से, शिफ्ट दबाइए और ऊपर तक शिफ्ट दबाइए और इन सबको पकड़ के इसके अंदर बीच में डालेंगे तो फोल्डर ट्रैक के ये सारे अंदर चले जाएंगे। आप फोल्डर को ऐसे बंद कर देंगे तो ये देखिए ये बंद हो गया है और आपको ये इसके अंदर सब चीज़ें दिखा रहा है। आपको अगर सिंपली इनको एडिट करना है एक साथ, मान लीजिए मुझे इनको कट करना है तो आप सिंपली कट कर सकते हैं। ये देखिए इसको हम पहले सेकंड्स कर लेते हैं, यहाँ कट कर देते हैं, यहाँ कट करते हैं, यहाँ कट करते हैं, यहाँ कट करते हैं। तो सिंपली इसका मतलब है कि आप एक साथ इनमें सारे Tracks में एडिटिंग एक साथ कर सकते हो। और वैसे ही आपको इनको अगर फोल्डर ट्रैक के अगर बाहर लाना है तो फोल्डर ट्रैक को आप पहले एक्सपेंड कर लीजिए, ये हो गया एक्सपेंड। एक्सपेंड करने के बाद अगर इसको बाहर करना है किसी एक ट्रैक को तो आप सिंपली इसको पकड़ के फोल्डर ट्रैक के ऊपर रख दीजिए तो ये फोल्डर ट्रैक के बाहर आ गया है। आप इसको बंद करेंगे तो ये ट्रैक जो आपका बाहर था वो बाहर ही रह गया और बाकी सब ट्रैक जो अंदर थे वो अंदर ही रह गए हैं। दोस्तों फोल्डर ट्रैक का एक फंक्शन ये भी है कि एक तो इसमें एडिटिंग एक साथ हो जाती है, दूसरा है कि अगर आप सिर्फ इसी के कंटेंट सुनना चाहते हैं तो सिंपली आप सोलो दबाएंगे तो ये सिर्फ इसी के ही कंटेंट्स आपको सुनाएगा। और अगर आप इसको म्यूट कर देते हैं तो ये इसको, इसके सारे जो इसके अंदर Tracks हैं उनको म्यूट कर देगा और बाकी सबको सुनाएगा। सही है दोस्तों, आगे चलते हैं और आगे बात कर लेते हैं फोल्डर ऑप्शन, फोल्डर ट्रैक जो आपके अद-, इसके ज़्यादा ऑप्शंस के बारे में। ज़्यादा ऑप्शंस अगर आपको शो हेड देखना है तो इस पर आप राइट क्लिक कीजिए, राइट क्लिक करके show data on folder Tracks के बारे में दिखाएगा। इसमें देखिए आप इसमें अलग-अलग चीज़ें हैं। Always show data, always show data का मतलब है कि डेटा ये हमेशा दिखाएगा। फोल्डर ट्रैक को आप बंद कर देंगे तो ये फिर भी इसके अंदर के ऑडियो रीजन्स दिखा रहा है। अगर आप इसको नहीं देखना चाहते हैं तो नेवर शो डेटा आप करेंगे तो देखिए फोल्डर डेटा के अंदर क्या-क्या था वो नहीं दिखा रहा है आपको। बस आप जब इसको एक्सपेंड करेंगे तो ये तभी दिखाएगा।
ये देखिए ऑलवेज शेड ऑडियो कर देता हूँ तो ये देखिए सारे दिखाने लग गया है। उसी प्रकार से सो इवेंट डिटेल्स, डिटेल्स जो इसकी डिटेलिंग है वो भी आपको दिखाएगा। अगर आप इसको अनचेक कर देंगे, देखिए डिटेलिंग उसने हटा दी है कि कहाँ पे एडिट्स थे, क्या उसके नाम है, इस तरीके से। ये देखिए शो इवेंट डिटेल्स कर देता हूँ, ये देखिए डिटेलिंग भी उसमें दिखाने लग गया है। दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के देखते हैं कि आप ओवरलैपिंग ऑडियो को किस तरीके से हैंडल कर सकते हैं। मान लीजिए मेरे पास ये ऑडियो रीजन है, इसको मैं इसके ऊपर यहाँ तक ओवरलैप कर देता हूँ। तो ओवरलैप करता हूँ तो जब मैं इसको प्ले करूँगा तो जितना मेरा ऑडियो, जितने भी मेरे इवेंट्स, ऑडियो इवेंट्स विजिबल है, सिर्फ वही प्ले करेगा। इसके पीछे जो ये वाला ऑडियो रीजन छुप गया है यहाँ तक, ये उसको प्ले नहीं करेगा। मान लीजिए कि आपने जो ये ड्रैग एंड ड्रॉप किया है यहाँ से लेके यहाँ तक, और आप चाहते हैं कि ये वाला प्ले हो बजाय इसके यहाँ तक, तो आप क्या कर सकते हैं, या तो इसके हैंडल से इसको खींच के इधर कर सकते हैं, एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल दबाएंगे, राइट क्लिक करेंगे और टू फ्रंट में, टू फ्रंट में आपका जो सेकंड टेक है कलिम्बा, उसको अगर आप क्लिक कर देंगे तो ये देखिए ये वाला टेक मेरा ऊपर आ गया है इसके। तो इस तरीके से आप ओवरलैपिंग ऑडियो को हैंडल कर सकते हैं। दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के बात करते हैं हर एक ट्रैक के आप प्रीसेट्स प्री डिफाइंड इसमें पहले से ही बने हुए हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हो। ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। वैसे इसको यूज़ करने का सिंपल तरीका ये है कि आप ट्रैक को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे देखिए नो ट्रैक प्रीसेट लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो मान लीजिए आपके इसके अंदर जो है ड्रम्स हैं, तो ड्रम्स एंड परकशन में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ट्रैक प्रीसेट बने हुए मिल जाएंगे। जैसे कि आप ऐसी ड्रम लूप पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये आपके प्रीसेट्स यहाँ पर आ गए हैं। ओके तो दोस्तों आगे चलते हैं और आगे चल के देखते हैं कि हमारे ट्रैक के प्रीसेट्स आप कैसे बना सकते हैं। ट्रैक के प्रीसेट्स दोस्तों मैंने आपको बताए थे, जैसे कि इसमें मेरे ड्रम्स हैं, ये देखिए रिदम का एक पैटर्न है, तो रिदम के पैटर्न में मुझे अगर कुछ इक्वलाइजेशन प्री डिफाइंड डालनी है तो सिंपली आप क्या करेंगे, ड्रम्स एंड परकशन में जाएंगे और यहाँ पे आपको बहुत सारे प्री डिफाइंड प्रीसेट्स मिल जाएंगे। ये देखिए ये इसने इंसर्ट इसमें अपने आप डाल दिया है। इंसर्ट में आप देखेंगे step filter, tone booster, phaser, limiter सब आ गए हैं। हालांकि इसने पूरी साउंड ही चेंज कर दी है इसकी, तो आप इसको थोड़ा सोच समझ कर चेंज अप्लाई कीजिएगा अपने ट्रैक्स पे। दोस्तों आगे चलते हैं, आगे चल के बात करते हैं कि मान लीजिए आपके इस ट्रैक में ऑडियो रीजन है और इसके आप, आप अपने अनुसार इसमें इंसर्ट्स वगैरह डालना चाहते हैं, कुछ भी आप इसमें अपने अनुसार आपने सेट कर लिए हैं, डाल लिए हैं, और अब आप चाहते हैं कि एज it is इसको पूरी स्ट्रिप को आप सेव कर लें आपके नेक्स्ट प्रोजेक्ट के लिए या फिर किसी और ट्रैक के लिए। आपको एक एक करके डालने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, उसके लिए आप सिंपली ट्रैक को सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद मान लीजिए इसमें आप और भी कुछ डाल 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 लेते हैं, रिवर्ब भी डाल लेते हैं और आपका इसमें सेंस सेंस में क्या सेंस में आप इसमें बस अभी कुछ बनी नहीं है तो फ़िलहाल इक्वलाइज़र इसको चेंज कर लेते हैं। ठीक है, तो ये हमने सेटिंग इसमें कर ली है। अब आप इसको सेव करना चाहते हैं तो सेव करने के सिंपली राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद सेव Track Presets करेंगे। सेव Track Presets करने के बाद आप इसमें अपने नाम का नाम का टैग लगा सकते हैं, कुछ भी, माई प्रीसेट वन। सिंपली आप इसको ओके कर लीजिए। ओके कर लेंगे तो ये आपका Track Presets सेव हो गया है। अगर आप इसको आ, फिर से लोड करना चाहते हैं सेम इसी Track Presets को इस वाले में, तो आप सिंपली इसको राइट क्लिक करेंगे, लोड Track Presets करेंगे और लोड Track Presets करने के बाद आप देखेंगे कि आपका Track Presets यहाँ पर आपको दिखाई देना चाहिए। किस नाम से था वो, माई माई एम में मिलेगा, यानी कि ये देखिए ये रहा my preset one. My preset one पे आपने क्लिक किया और ओके किया तो जो इंसर्ट्स आपके इसमें लगे हुए थे, ये देखिए ये सारे स्टेप फिल्टर, टून बूस्टर वगैरह वही आपके इसमें भी लग गए हैं। सेम टू सेम इक्वलाइजेशन हो गया है, इंसर्ट्स भी सेम टू सेम आ गए हैं। इसमें आप देखेंगे ये देखिए इंसर्ट सेम आ गए हैं, इक्वलाइजर सेम आ गया है। तो ये टेक्निक बहुत अच्छी है, आप इनको सेव कर सकते हैं इस टेक्निक की मदद से। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपने इस सेशन में काफ़ी कुछ सीखा है ट्रैक हैंडलिंग के बारे में, जिसमें कि आपने सीखा है adding tracks, removing tracks, moving tracks, renaming tracks, Coloring Tracks और काफ़ी कुछ सीखा है Tracks के बारे में। आपके आ, इस ट्यूटोरियल से आपका Tracks के बारे में, आपको ट्रैक कैसे हैंडल करने हैं उनके बारे में काफ़ी कुछ विजन क्लियर हो गया हो गया। तो दोस्तों धन्यवाद, आपने इस वीडियो को देखा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि इससे मुझे और भी वीडियोस बनाने में मदद मिलती है। Thank you दोस्तों, धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। Thank you.
दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बने घंटे के आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियोस मिलती रहें।